तुकड़ जी महराज़ और नहेशवर महराज़ख को कोई डिलिट नहीं मिली थी है। पर जनरेशन टू जनरेशन, सेंचूरी टू सेंचूरी उनके विचार अमर है। पीडियों से पीडियों तक वो विचार लोग अध्यान करते रहेंगे, समस्कार लेते रहेंगे और जाते रहेंगे, कितना बड़ा आशाड़ी काई है, मैं तो दिगोजे जी आपको बेरी तो हिम्मत नहीं होगी, मैं शायद आप से छोटा हूँ, पर इतना आप पैदल जा स है, रेली आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका अभिनन देन, मैं कोशिश कर रहा हूँ, यह भी मुझे बताया लोगों ने, कि एक बार निकल जाओ आप, हो जाएगा, पर मैं आपके लिए कोशिश कर रहा हूँ, कि पालखी मारग हम 12,000 करोड का बना रहे है, तो उसक ताकि जो पैदल जाएंगे, उनको हीट, टेंपरेचर की कोई तकलिप नहीं होनी चाहिए, तो हमारी संत परंपरा, साहित्य, संस्कृति, यह महाराष्ट की विशेष्टा है, तुकड़ जी महाराजा और नैनेश्वर महाराज को कोई डिलीट नहीं मिली थी, पर जनरेशन सेंचुरी टु सेंचुरी उनके विचार अमर है, पीडियों से पीडियों तक वो विचार लोग अध्यान करते रहेंगे, संस्कार लेते रहेंगे, और जाते रहेंगे, कितना बड़ा आशाडी काई है, मैं तो दिग्योजे जी आपको बेरी तो हिम्मत नहीं होगी, मैं श कोशिश करें, अपने आप चल पड़ेंगे, यह भी मुझे बताया लोगोंने, कि एक बार निकल जाओ आप, हो जाएगा, पर मैं आपके लिए कोशिश कर रहा हूं, कि पालखी मारग हम 12,000 करोड का बना रहें, तो उसके बाजू में जो पैदल चलेंगे, तो मैंने हमारे को यह कहा कि आइसा करो कि दो टाइल्स के बीच में घास हुगाना चाहिए, ताकि जो पैदल जाएंगे, उनको हीट, टेमपरेचर की कोई तकलिप नहीं होनी चाहिए, तो हमारी संत परंपरा, साहित्य, स्वास्कृति, यह महाराष्ठ्य की विशेष्ता है,